अयोध्या में इस समय भक्तिमय माहौल है। विपक्षी दल जो है वो किनारा करते हुए नजर आ रहे हैं।
राजनीति में विपक्ष की जो भूमिका बदल गई है वो सिर्फ वोट की राजनीति के लिए वो विरोध बोल रहे हैं।
जातियों का जिक्र आप धारा प्रवाह करते हैं।
इस प्रदेश में, इस देश में रहने वाले अहिर, गड़ेरी, कुनबी, कोयरी, भर, चमार, मुसार, धोबी, खटिक, पासी, केवट, बिंद, मला, ये तमाम जातियां हम उनके बीच में जाते हैं। बड़े नेता लोग हमसे पूछते हैं कि ये जातियां कहाँ रहती हैं, हमके प्रदेश में रहती हैं, गांव में रहती हैं। आप जब एसी से निकलोगे नहीं तो जानोगे कैसे
ऐसा कौन सा चुंबक है आपके पास जो हर राजनीतिक दल आपको अपनी तरफ खींचना चाहता है?
कि political power is the master key. राजनीति एक ऐसी चाबी है जिससे सभी बंद दरवाजे खोले जा सकते हैं। इसी पावर से तेरा बेटा इंजीनियर बनेगा। ये वो पावर है कि माननीय नरेंद्र मोदी जी देश की कुर्सी पर वोट के दम पर प्रधानमंत्री बन करके हैं।
अयोध्या में इस समय जो है भक्तिमय माहौल है, 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा है। विपक्षी दल जो है वो किनारा करते हुए नजर आ रहे हैं, एक के बाद एक बयान, नहीं जाएंगे इस तरह का जिक्र कर रहे हैं, अपने अपने जो है वो बयान दे रहे हैं, उदाहरण दे रहे हैं। क्या कहेंगे इस वक्त?
देखिए, अयोध्या ही नहीं पूरा देश इस समय राममय है। विपक्षी के घर में भी उनके मन में, उनके दिल में भगवान राम विराज कर रहे हैं। राजनीति में विपक्ष की जो भूमिका बदल गई है, पहले विपक्ष सरकार काम करती थी तो कोई अवगुण होता था तो वो बताते थे कि ऐसे कर लीजिए अच्छा हो जाएगा। लेकिन अब जो विपक्ष है उसका एक सूत्री काम है, विरोध करना। उदाहरण के तौर पर 500 साल से तमाम संगठन आंदोलन करते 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 इस मुकाम तक पहुंचे हैं। भगवान राम का मंदिर प्राण प्रतिष्ठा 22 को होने जा रही। वो सिर्फ वोट की राजनीति के लिए वो विरोध बोल रहे हैं। मैं फिर कह रहा हूं, उनके मन में, उनके दिल में, उनके घर में भगवान राम बसे हुए हैं।
लेकिन जाएंगे नहीं, लेकिन जाएंगे नहीं।
जाएंगे आप,
आ, आप, आप, आप जाएंगे या नहीं जाएंगे?
हम तो जाने के एकदम तैयार, राजभर नहीं जाएगा तो कौन जाएगा वहां।
चलिए, बड़ी अच्छी बात है। देखिए, एक चीज भी आपके लिए प्रचलित है काफी कि अगर जातियों का जिक्र करें तो अमूमन जो है हम लोग पे-, अ, पेपर पेन लेकर बैठते हैं, लिखते हैं, फिर याद करते हैं। जातियों का जिक्र आप धारा प्रवाह करते हैं लगातार, कई सारी जो यूपी में जातियां हैं उनका भी जिक्र आप धारा प्रवाह करते हैं। एक बार
देखिए, मैं उनके बीच में काम करता हूं, एक बार नहीं बार बार जाता हूं। हम 21 साल से उनके बीच में घूम रहा हूं। इस नाते मुझे याद है कि इस देश में इस प्रदेश में, इस देश में रहने वाले अहिर गड़ेरी कुनबी कोयरी भर चमार मुसार धोबी खटिक पासी केवट बिंद मला जोड़ा दुनिया अंसारी साई दर्जी फकीर शेख सैयद पठान आरा कर्क बंसी बंजारा बहेलिया कंगार चौरसिया गुप्ता तेली कुम्हार, ये तमाम जातियां हम उनके बीच में जाते हैं। इस नाते हमको याद रहता है, हम बोलते हैं। कभी-कभी बड़े नेता लोग हमसे पूछते हैं कि ये जातियां कहाँ रहती हैं। हमके प्रदेश में रहती हैं, गांव में रहती हैं, शहर में रहती हैं। आप जब एसी से निकलोगे नहीं तो जानोगे कैसे।
चलिए राजभर जी, ऐसा कौन सा चुंबक है आपके पास में जो हर राजनीतिक दल आपको अपनी तरफ खींचना चाहता है कि आप मेरे पास आ जाओ?
जी। देखिए, एक जो हम लोगों ने 41 साल का अनुभव है, हम 41 साल से शिक्षा पीरियड से मान्यवर कांशी राम जी के साथ राजनीति में जुटे। धरातल पे जो हमने सीखा उनके साथ और काम में धरातल पे एक संगठन हमने, जैसे ब्रह्मा जी ने कहा है संघ शक्ति कलयुगे, तो हमने एक धरातल पे संगठन हम लोगों ने मिलकर के बना रखा है। और जो वंचित शोषित लोग हैं, जिनके दरवाजे तक विकास की किरण नहीं पहुंची, जिनके यहां शिक्षा नहीं पहुंची, स्वास्थ्य की विषय में उनको कोई लाभ नहीं मिला, नौकरी नहीं मिली, जब बच्चे पढ़े नहीं तो नौकरी का सवाल ही नहीं, रोजगार नहीं, तो ऐसे लोगों को हम लोगों ने जो वंचित शोषित है उनको अपने साथ जोड़ने के लिए पूरी ताकत के साथ खड़ा किए कि political power is the master key. राजनीति एक ऐसी चाबी है जिससे सभी बंद दरवाजे खोले जा सकते हैं। मैं तो यहां तक अभी गोरखपुर में मैंने इस बात को कहा कि देखो, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने जो आपको वोट का पावर दिया है, इस वोट से जो चाहो वो मिलेगा। और गरीब कमजोर साथी बहुत से लोग, आप वोट से मांगते क्या हो? दारू मिल जाता है। आप मांगते हो मुर्गा मिल जाता है, आप मांगते हो पैसा मिल जाता है। आप मांगो नेताओं से शिक्षा, आप नेताओं से मांगो कि हमको फ्री स्वास्थ्य, हमको मांगो रोजगार, मांगो उनसे नौकरी। अब दारू मुर्गा पैसा मांगना बंद करो, तब तेरा विकास होगा। ये बात मैंने जनता के बीच में, हमारे लोग, मैं खुद बड़ी बड़ी मीटिंगों में इस बात को कहता हूं, ये वो पावर है, इसी पावर से तेरा बेटा इंजीनियर बनेगा, इसी पावर से तेरा बेटा कलेक्टर बनेगा, इसी पावर से तुम चाहो तो जो बात बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर जी ने कहा है, तुम्हारा बेटा भी मुख्यमंत्री बनकर के पूरे प्रदेश में और प्रधानमंत्री आज बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की ही देन है, उनके संविधान की देन है कि माननीय नरेंद्र मोदी जी देश की कुर्सी पर वोट के दम पर प्रधानमंत्री बनकर के हैं।